हाई एवरिवन कैसे हैं आप सब लोग आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे और अपनी प्रेपेशन अच्छे से कर रहे होंगे काफी दोजनों से मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट आ रहे थे कि सर हमारा जो अर्थमाटिक सेक्शन है उसमें हमें प्रॉब्लम्स आ रहे ह है और आर्थमाटिक सेक्शन हमारा बहुत बीख है किस तरिके से आपने आर्थमाटिक सेक्शन को स्ट्रॉग मिना सकते और कौन-कौन रहे हैं चलिस इस पहले इक चीज़ कर देता हूं कि किसी भी method का कोई भी sortics नहीं होता है अगर आप basic concept पढ़ेंगे तो वही आपका sortics होता है उसमें आपको sortics कैसे होता है कि देखें जो basic हमार पास formula होता है उसमें हमार पास जो last में result निकलता है उसमें हमें एक formula मिल जाता है तो कोई भी टीचर जब आपको online पढ़ाता है तो उसमें वो क्या करता है कि वो जो last का conclusion होता है उसको put कर देता है direct आपके किसी भी questions में और हम लोग समझते हैं कि वो एक sortix है बट वो एक sortix नहीं होता है वो एक basic formula होता है तो इसलिए हम ही क्या करना पड़ेगा सबसे पहले अपने basic concept को अच्छा करना पड़ेगा ताकि हमें sortix का पता लग सके उसके बार हम बात कर लेते हैं second topics के बारे में जो है हमार पास books कि हमें कौन सी books को follow करना चाहिए तो सबसे पहले first category आती है हमार पास RS ग्रेवाल की books अगर तो आप practice कर सकते हैं जो कि different different patterns के base के उपर होते हैं तो अब आप सुचेंगे कि different patterns के based questions कैसे होते हैं अब suppose कि आपने कोई topic पढ़ा right आपने simple interest एक topic पर लिया तो simple interest topic भी एक छोटी सी बात है कि simple interest तो उसका formula क्या होता है सिर्फ छोटा सा formula ता बट उसी के base के उपर बहुत सारे type से questions बन जाते हैं different different types से घुमा फिरा के questions बन दे तो हमें उन जो घुमा फिरा के questions बनाए जाते हैं तो उनकी practice करने हैं तो उनकी practice कैसे करें तो उस books में आपको hundred to hundred questions मिल जाएंगे उसी तरह के pattern के base के उपर और जो second book है वो आप follow कर सकते हैं राजेस वरमा सर की book है जिसको भी आप follow कर सकते हैं और third book हमारे पास आते है वो है KD publications की अगर आप KD publications की books को follow करते हैं तो उसमें भी आपके basic concept दिये होते हैं उसमें sortics भी आपको मिलेंगे उसमें आपको questions भी मिलेंगे तो इन books को follow कर सकते हैं आप अपनी math के automatic section को strong करने के लिए उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि आपने books ले ली तो books को कैसे आपने study करना है सब से पहले आपने कोई topic उठाना है तो किसी topic पर आपने क्या करना है सबस्क्राइब करना है कि आपने उसके number of type questions को solve करना है means different different patterns के उपर आपने उस particular topic के questions को ढूणना है और उनको solve करना है और आपने एक नोट बुक्स में लिख लेना है उसके बाद आपने last में क्या करना है कि आपने जो भी topic cover किया उसकी एक quiz लगाईए या mock test दीजिए उसमें जो भी उस topic के उपर questions आता है तो देखे कि आपने वो questions को solve किया या नहीं किया आपको problems आई या नहीं आई या आपको वो question करने में कितना time लगा तो इन सब चिज़ कि topics को कैसे cover किया जाए कि mathematics के कुछ ऐसे topics होते हैं जो एक दूसरे से correlated होते हैं तो सबसे पहले हमार पास first category में आते हैं हमार पास जैसे time and work हो गया work and wages हो गया pipe and system हो गया यह तीन topics कैसे हैं जो आपस में correlated हैं इनकी concept भी सेम है और इनकी strategy भी सेम है कि आप सिर्फ इसमें जो है कुछ-कुछ values change होती है और जो basics concept है वो सेम है तो इन तीन topics को जब भी आ पढ़ें तो एक अठा पढ़ें उसके बाद आते हैं हमार पास next topic है वो हमार पास train, train के राद boat and stream और last में time and distance यह तीन topics कैसे हैं जो आपस में correlated हैं तो इन topics को भी जब भी आ पढ़ें तो एक साथ patterns के questions देखें उसके बाद आपने कोई इसको solve करना है तो इसी तरीके से कोई भी topic उठाएं तो यह चार चीज़ें आपको जुरूर करने हैं उसके बाद आपके पास next topic आते हैं मार पास वो है ratio proportion, age, allegation mixture और age और partnership यह 4 topic आपके ऐसे हैं जो की आपस में correlated हैं तो इन 4 topics को जब आप cover करें तो इकठा करें राइट यह topics को भी आपने विसी pattern में करना है concept बना है, sortics बना है, उसके 100 to 100 questions को solve करने हैं उसके बाद आपने last में quiz को लगाना है तो हर एक topics का आपने इसी तरह के pattern को follow करना है और last में हमार पास जो next आता है, वो आता है age, age के बाद आप profit loss और profit loss क and simple interest, इन topics को भी आप cover कर सकते हैं, तो इन जो तीन topics हैं, यह भी आपस में correlated topics हैं, इन तीन topics को भी आप एक साथ में इकठा cover कर सकते हैं, बट आपने किसी भी एक topic को 3 से 4 days लगाना हैं और उसके बाद आपने next topic पे proceed करना है, और जब भी next topic के proceed करेंगे तो उससे पहले पिछल 20 minute निकाल के उसका revision करना है, तभी आप जो है next topic पे proceed करेंगे और अपनी quiz जो है, वो daily लगाते रहें, जिससे आपको जो आपके previous concept होंगे, वो भी आपके previous concept आपको ने पढ़े होंगे, वो भी आपके mind में remember हो जाएंगे कि इस concept के base के ओपर ये questions पुछा गया तो इस तरह से solve करना है, तो आपको जो प्राने concept है, वो भी याद रहेंगे, पिछले जो आपने पढ़ा होगा, और जो नया चीज़ा आप पढ़ रहे होंगे, तो उस चीज़ को भी आप याद रख पाओगे, ये आपका एक benefits होता है, quiz देने, class topics के बारे में average, उसके बाद allegation mixer, HCF, LCM, और last में हमार पास आता है number system, तो ये जो topics हैं, इनको आचा topics को आप एक साथ में cover कर सकते हैं, तो इस तरीके से आप arithmetic के पूरे sections को cover कर सकते हैं, और अपने weak section को strong बना सकते हैं, अगर आप इस pattern के base के उपर अपने study को follow करेंगे, तो आपको definite result मिलेंगे, अगर आपको वीडि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को subscribe कीजिए और वीडियो को like सेर करना, मत बुलिएगा, thank you for watching, मिलते हैं मैं next video में